Welcome to my channel. आज मैं आपके लिए लाया हूँ 30 days weight loss challenge. 30 days के लिए मैं आपके साथ शेयर करूँगा स्मूदीज़ की रेसिपी। आपको अपनी किसी भी दो मील ब्रेकफास्ट और डिनर प्रेफरेबल है, इनको रिप्लेस करना है मेरी इन दो स्मूदीज़ से। मेरा टारगेट है कि मैं आपका 10 के जी वेट रिड्यूस कराऊँ वन मंथ में, बट ध्यान रहे आपको अपनी बाकी की मील्स में कुछ गड़बड़ नहीं करनी है, उसमें calories मेंटेन करके रखनी है। मैं जल्दी ही उन मील्स के लिए भी रेसिपी लेकर आऊँगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस चैलेंज को। Weight loss challenge की नेक्स्ट smoothie आपके लिए लाया हूँ मैं plum banana smoothie. Plum जिसे हम इंडिया में आलू बुखारा भी कहते हैं। इसके लिए जो ingredients चाहिए वो हैं almond soaked and peeled 25 gram, यानी मैंने रात को भिगो दिए हैं और सुबह उनका छिलका उतार दिया है। Coconut Water, एक नारियल से जो पानी निकलेगा। आलू बुखारा 2 pcs, बनाना एक पीस। अब सभी ingredients को हम अपने ब्लेंडर में डाल लेते हैं। Plum विटामिन्स में बहुत ही रिच है, इसमें विटामिन ए, सी, के भरपूर मात्रा में है और minerals like magnesium, phosphorus, zinc and calcium भी इसमें भरपूर मात्रा में है। क्योंकि ये विटामिन सी में रिच है तो ये हमारी इम्यूनिटी बूस्ट का भी काम करता है। इसके अंदर विटामिन सी और बीटा कैरोटीन है, जिससे हमारी आईज़ की हेल्थ प्रमोट होती है, यानी हमारी आंखों की रोशनी के लिए बहुत ही अच्छा है। एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इसके अंदर है कि ये हमारे ब्लड की फ्लूइडिटी को आर्टरीज के अंदर इंक्रीज करता है, जिससे कि हमें कार्डियक अरेस्ट, स्ट्रोक से प्रोटेक्ट करता है ये, यानी कि हमें हृदय रोगों से बचाता है ये। इसके लिए ये बहुत ही अच्छा है ये। विटामिन के इसमें भरपूर मात्रा में है, जिससे कि हमारे ब्लड की प्योरिफिकेशन होती है। इसमें इलेक्ट्रोलाइट्स भी काफ़ी अच्छे अमाउंट में हैं, जिससे हमें डिहाइड्रेशन नहीं होती। चलिए, ये मेरी smoothie रेडी हो गई है। इंजॉय कीजिए plum banana smoothie और मुझे बताइए कैसे लगी आपको मेरी smoothie. Thank you guys.